Hello welcome back guys, स्वागत है आपका different tricks research and financial analyst सबसे डिफरेंट स्टॉक। गाइस, इस वीडियो से हम स्टार्ट करने वाले हैं एक ऐसी सीरीज़ जिसके अंदर हम जिस कंपनी के अंदर इन्वेस्ट करने वाले हैं उसकी करेंगे KYC। देखिए, इससे पहले आप लोगों ने KYC सुना होगा बैंक्स के अंदर, जहां पर बैंक्स क्या करती है, जब आप अपना एक नया अकाउंट ओपन करने जाते हो तो वो आपसे एक डॉक्यूमेंट साइन कराती है और उसको फिल कराती है, उसके अंदर आपसे डिटेल और उसके अंदर कुछ डिटेल्स वो आपसे पूछती है, जैसे कि आपका नेम क्या है, रेजिडेंस प्रूफ आपसे मांगती है और आपका सिटीजन प्रूफ आपसे मांगती है, एज प्रूफ आपसे मांगती है। बाकी ये सारे प्रूफ किस लिए मांगती है, क्योंकि उसका मकसद मेन ये होता है कि वो कस्टमर को अपना क्लाइंट बनाने से पहले उसको वेरीफाई करती है कि क्या वो वाकई में उसका क्लाइंट बनने लायक है या नहीं। इसी तरीके से इस कंसेप्ट को हमने इसको इंट्रोड्यूस किया है शेयर मार्केट के अंदर, स्टॉक मार्केट के अंदर। इसके अंदर बेसिकली हम स्टार्ट करेंगे सीरीज़ के अंदर कंपनी की KYC, यानी कि इसके अंदर हम कंपनी के अंदर इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी उस कंपनी को जानेंगे कि कंपनी का बिजनेस क्या था, क्या है, फ्यूचर में क्या होगा, उसके फाइनेंशियल क्या थे, क्या है, क्या फ्यूचर में हो सकते हैं और कंपनी के अंदर रिस्क कैसा था, कैसा है और फ्यूचर में रिस्क क्या इन्वॉल्व है। ये सारे की सारी चीज़ें हम बहुत ही डिटेल में और डीप में जा कर के उसको हम एनालाइज करेंगे और उसके बाद जब हम अपने इस कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझ जाएंगे तब उसके बाद हम इस कंपनी के अंदर डिसीज़न लेंगे कि हमें इस कंपनी में रहना है या इन्वेस्टमेंट फ्रेश लेनी है या फिर इसको देखना भी नहीं है। तो इस सीरीज़ के अंदर हम स्टार्ट करेंगे कि किस तरह से एक कंपनी को हम जान सकते हैं, कैसे उसके बिजनेस मॉडल को समझ सकते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के अंदर GTL infrastructure limited company से। तो देखिए, बेसिकली ये एक ऐसी कंपनी है जो सीधा सीधा रिलेट करती है टेलीको सेक्टर से। तो बेसिकली टेलको सेक्टर से रिलेट करती है, इसलिए पहले हमें एक बार टेलको का जो स्ट्रक्चर है, बिजनेस मॉडल है, उसको एक बार थोड़ा सा उस पर नज़र डालनी होगी। तो उसके लिए देखिए, मैंने एक स्क्रीनशॉट लेकर के इसके अंदर डाला है, जिसको 21 मई 2019 रिसेंटली ट्राई ने इसको रिलीज़ किया था। ट्राई बेसिकली एक टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी होती है जो रेगुलेट करती है जितनी भी टेलकोस कंपनी है, जैसे एयरटेल है, वोडाफोन आइडिया है और जियो है, इन सभी कंपनी की एक रेगुलेटरी बॉडी है जो इन सब कंपनी की एक वॉच डॉग होती है, इन सब के ऊपर निगरानी रखती है कि वो कहीं कस्टमर के साथ कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहे या फिर उनको कोई ऐसी क्षति तो नहीं पहुंचा रहे अपनी सर्विस के द्वारा। तो उसने एक अपनी एक रिपोर्ट रिलीज़ की 21 मई 2019 को। लेटेस्ट जो रिपोर्ट मिलेगी सिर्फ यही नेट पर मिलेगी। तो देखिए, इसके अंदर उन्होंने क्या रिसर्च की और क्या उन्होंने पाया। उन्होंने पाया कि India is the world second largest telecommunication market. India पूरे वर्ल्ड में टेलीकम्युनिकेशन की मार्केट में दूसरे नंबर पर स्टैंड करती है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो उपभोक्ता है वो 31 मार्च 2019 तक की डेट तक वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में है, दूसरे नंबर पर।
और पहले नंबर पर आता है चाइना, उसके बाद दूसरे नंबर पर इंडिया। और ये पॉपुलेशन से भी सीधा रिलेट करती है क्योंकि इंडिया की पॉपुलेशन और चाइना की पॉपुलेशन भी बहुत ज़्यादा है वर्ल्ड में, और जिसके कारण जो सबसे ज़्यादा जो इंडिया के अंदर उपभोक्ता है और चाइना के अंदर उपभोक्ता है। तो देखिए इंडिया के अंदर कितने उपभोक्ता सब्सक्राइबर्स थे 31 मार्च 2019 तक, 1183.51 बिलियन। अगर इस संख्या को हम हिंदी में बोले तो लगभग 118 करोड़ लोग इंडिया के अंदर ऐसे हैं जो किसी न किसी बड़ी कंपनी की सिम यूज़ करते हैं, नंबर यूज़ करते हैं, और वो इस कम्युनिकेशन सेक्टर की जो है उपभोक्ता है। और इसी वजह से इंडिया वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट टेलीकम्युनिकेशंस मार्केट है, और जो कि हर देश की जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उनको लुभाती है इंडिया की मार्केट। और इस मार्केट के अंदर इंडिया की जितनी बड़ी मेजर कंपनीज काम करती है, जैसे रिलायंस जियो हो गई, एयरटेल हो गई, वोडाफोन आइडिया हो गई, ऐसी जितनी भी बड़ी कंपनी इस सेक्टर के अंदर सर्विस प्रोवाइड करती है उन सभी को सर्विस प्रोवाइड करती है GTL infrastructure limited. तो जी हाँ, GTL infrastructure एक ऐसी कंपनी है जो इन सभी कंपनीज को जो आपको सर्विस प्रोवाइड करती है उनकी सर्विस प्रोवाइडर कंपनी है। तो देखिए कितनी बड़ी मार्केट GTL infrastructure के पास है और इसके पास कितना बड़ा स्कोप है फ्यूचर में अपने आप को ग्रो करने के लिए, क्योंकि सबसे इमर्जिंग मार्केट है, सबसे ग्रोइंग मार्केट है इंडिया के अंदर, और जिसको सर्विस कौन प्रोवाइड करता है, GTL infrastructure. तो देखिए एक बार छोटा सा ब्रीफ डिस्कशन देखते हैं कि GTL infrastructure किस तरह की सर्विस प्रोवाइड करती है, क्या काम करती है इन सभी कंपनीज के लिए। तो देखिए जो GTL infrastructure है ये इंडिया की एक इंडिपेंडेंट टेलीकॉम टावर कंपनी है। तो बेसिकली ये क्या करती है, जो टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर की कंपनीज है जैसे एयरटेल, जियो, इन सबको क्या करती है, ये टावर सर्विस प्रोवाइड करती है। यानी कि इन लोगों को क्या करती है, टावर्स बना के उनको शेयरिंग बेसिस पर प्रोवाइड करती है। देखिए GTL infrastructure limited is a major independent telecom tower company in India. The company provides passive infrastructure on shared basis to telecom operators for hosting their active network components. देखिए बेसिकली ये जो GTL infrastructure है ये एक इंडिपेंडेंट टेलीकॉम टावर कंपनी है इंडिया के अंदर, और ये पहली ऐसी कंपनी है इंडिया में जिसने इंट्रोड्यूस किया था शेयर बेसिस पर टेलीकॉम टावर। यानी कि कंपनी ने एक ऐसा बिजनेस मॉड्यूल क्रिएट कर दिया मार्केट के अंदर कि ये क्या करती है, जो जितनी भी टेलीकॉम कंपनी है उनको टावर बना के देती है और उनसे रेंट वसूलती है उसके बदले में, और उनको सर्विस प्रोवाइड करती है। तो ये क्या करती है, बेसिकली कंपनी को इनेबल करती है कि जिस लोकेशन में मान लीजिए एयरटेल कंपनी अपने टावर लगाने में सक्षम नहीं है, या फिर जिन एरियाज़ में कोई कंपनी वहाँ पर काम नहीं कर पा रही है just because of shortage of tower, तो इस कंपनी ने क्या सोचा कि हम ऐसी कंपनीज को टावर बना के देंगे और बदले में उनसे रेंट वसूलेंगे। तो देखिए बिजनेस जो इसका स्ट्रक्चर था, इसका जो बिजनेस माइंड सेटअप था बहुत अच्छा था। एक बहुत अच्छा उसने एक नया इनोवेशन क्रिएट किया, इनोवेटिव आइडिया था, उसको इंट्रोड्यूस किया और सक्सेसफुली इसको इम्प्लीमेंट किया मार्केट के अंदर। नॉर्मली क्या होता है कि अगर मान लो एयरटेल कंपनी है और वो किसी गांव में अपना टावर लगाती है तो उसको लाखों करोड़ रुपए का खर्चा करना पड़ता है और उसके बाद उसको रेंट भी पे करना पड़ता है ज़मीन का किसानों को। तो ऐसा खर्चा इसको कंपनी को ना करना पड़े, उसके लिए क्या किया GTL infrastructure ने बोला कि हम आपके बिहाफ पर वहाँ पर एक टावर क्रिएट कर देते हैं, और जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है सारा हम करेंगे, उसके बदले में हम आपसे रेंट वसूलेंगे। और इसका फ़ायदा कंपनीज़ को किस तरह से हुआ कि उनको कैपिटल एक्सपेंडिचर नहीं करना पड़ता टावर सेटअप करने में, उन्हें सिर्फ क्या करना होता है, उसको ऑपरेट करने की कॉस्ट उन्हें पे करनी होती है। तो देखिए टेलीकॉम कंपनी जो है कैपिटल एक्सपेंडिचर से उनका खर्चा शिफ्ट हो चुका है ऑपरेशनल एक्सपेंडिचर पर, यानी कि अब उन्हें इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने में ज़्यादा खर्चा नहीं करना पड़ता, वे इस तरह की सर्विस को रेंट पर ले सकते हैं और अपने जो पैसे उनके बचते हैं कैपिटल एक्सपेंडिचर करने से, टावर सेटअप का जो खर्चा होता है उस पैसे को बचा के वो ऑपरेशनल खर्चे कर सकते हैं, अपने बिजनेस को ऑपरेट करने में उस पैसे को यूज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या हुआ कि जो टेलीकॉम कंपनी है उनको बहुत मदद मिलती है GTL infrastructure company से। और देखिए आज के डेट में GTL infrastructure के क्लाइंट कौन कौन है? Aircel, Airtel, BSNL, Idea, Jio, MTNL, Reliance, Tata Communication, Telenor, Vodafone. देखिए कुछ कंपनीज इनमें से बंद हो चुकी है, कुछ NCLT में पेंडिंग्स है और कुछ के बिजनेस टॉप पर चल रहे हैं। ये सभी कंपनी एक ना एक टाइम पर GTL infrastructure से सर्विस लिया करती थी और ये सभी के सभी क्लाइंट्स रह चुके हैं GTL infrastructure के और इनमें से कुछ क्लाइंट्स आज भी इसके क्लाइंट्स हैं। तो देखिए बहुत बड़ी कंपनी रह चुकी है GTL infrastructure. हालांकि इसमें कुछ प्रॉब्लम्स आई थी जिसकी वजह से कंपनी का शेयर अचानक डाउन चला गया था कुछ ट्रेडिंग सेशंस के अंदर ही। तो उसको मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो के अंदर ही कि ऐसा क्या हुआ था कि जिसकी वजह से कंपनी के शेयर्स इतने नीचे डाउन गए थे, जबकि इतना बड़ा एनवायरनमेंट, इतना बड़ा बिजनेस एनवायरनमेंट होने के बाद भी कंपनी का बिजनेस इतना डाउन क्यों गया। उसके बाद अगर हम बात करें कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी की, अगर आप लोगों ने बिजनेस पढ़ी होगी तो आपने उसके अंदर एक कंसेप्ट पढ़ा होगा कि CSR जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जितनी भी कंपनीज इंडिया में काम कर रही है उनकी एक सोशली रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि समाज को जो उनके कारण क्षति पहुंची है, जो नुकसान पहुंचा है, उसकी वो भरपाई करे और समाज के सुधार के लिए, उसकी ग्रोथ के लिए, ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के लिए वे अपने जो इनकम है उसमें से कुछ खर्चा वहाँ पर करें और अपने कुछ फंड्स वहाँ पर अलोकेट करें। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए कंपनी ने अपनी CSR जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको बखूबी निभाया, जैसे कि डिसेबिलिटी, समाज में education, health, community development, employee volunteerism, इन सभी जो इसकी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उन सभी के प्रति उसने बहुत बेहतरीन पिछले कुछ सालों में काम किया है और जिसके चलते इसको सन 2016 में इकोनॉमिक्स टाइम्स की तरफ से बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर ब्रांड का अवार्ड इसको मिला। उसके बाद दूसरा इसको अवार्ड जो मिला वो इसको मिला था best independent infrastructure provided in the telecom operator award 2010 by leading telecom magazine tele.net। उसके बाद तीसरे इसको अवार्ड मिलता है सन 10th Green Tech environment excellence silver award in 2009 by Green Tech. देखिए कंपनीज को काफ़ी अच्छे अवार्ड्स भी मिले, उसको रिकॉग्निशन मिली है, समाज के अंदर मान्यता उसको मिली है। अब उसके बाद हम बात करेंगे कंपनी की सर्विसेज क्या है, किस तरह की सर्विस मार्केट में अपने क्लाइंट्स को प्रोवाइड करती है। ये कंपनी उन सभी टेलकोस कंपनी को सर्विस प्रोवाइड करती है जो 2G, 3G, 4G और फ्यूचर में आने वाले 5G के अंदर काम करते हैं और उन सभी कंपनीज को अपने टावर्स शेयर बेसिस पर प्रोवाइड करती है रेंट पर। और उसके बाद कंपनी ने देखिए क्या बोला है कि कंपनी के करीब 28,000 से ज़्यादा टेलीकॉम टावर है जो कि 22 टेलीकॉम सर्कल्स के अंदर लोकेटेड है। यानी कि GTL infrastructure के पास अकेले खुद के पास 28,000 के आसपास उसके टावर्स हैं। देखिए कंपनी जो है रूरल एरिया में अपना बिजनेस काफ़ी अच्छे तरीके से एक्सपेंड कर रही है, क्योंकि जहाँ पर जो शहरी कंपनियां हैं नहीं पहुंच पाती, ऐसे एरियाज़ में इसने अपने टावर सेटअप किए हैं। और इसने बोला है कि इसके जो रूरल एरियाज़ में इसके टावर्स हैं उनकी ऊंचाई 40-40 मीटर तक की है। आप लोगों ने देखा होगा जब भी आप कभी अपने गांव जाते होंगे तो रास्ते में काफ़ी जो खेत होते हैं उनके बीचों में टावर्स लगे होते हैं, काफ़ी ऊंची ऊंची उनकी हाइट होती है, काफ़ी ऊंचाई पर वे टावर्स लगे हुए होते हैं। और इन्हीं में से कुछ टावर्स GTL infrastructure के भी होंगे जो आपने देखे होंगे, लेकिन आपने कभी उसको नोटिस नहीं किया होगा, शायद आपको किसी ने नहीं बताया होगा। तो कंपनी कहती है कि हमारे जो टावर्स हैं जो रूरल एरियाज़ में लगे हुए हैं वो 40 मीटर तक की ऊंचाई पर है, जिसके कारण जो इनकी सिग्नल की स्ट्रेंथ है वो बाकी टावर्स के मुकाबले काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और बहुत अच्छी कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइड करती है। उसके बाद देखिए कंपनी क्या बोलती है कि जो भी क्लाइंट्स हैं या फिर जो इसके साथ पार्टनरशिप में आते हैं उन सभी के साथ वो हमेशा लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स में आती है। और लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स का मतलब है कम से कम 10 साल या 15 साल के लिए ये टेलकॉस कंपनी के साथ अपने टावर शेयर करती है। यानी मिनिमम इनका जो साइकिल रहता है 10 से 15 साल का इनका कॉन्ट्रैक्ट रहता है। यानी कि अगर एक बार किसी टेलकॉस कंपनी के साथ इसका बिजनेस पार्टनरशिप अगर हो जाती है तो कंपनी की 10 से 15 साल तक की कमाई होना निश्चित है। तो इस तरह का इसका बिजनेस मॉड्यूल है, यानी कि रेंट से बहुत अच्छी इनकम ये जनरेट करती है अपने टावर्स को प्रोवाइड करके। अब उसके बाद हम बात करेंगे कंपनी के जो फाइनेंशियल परफॉर्मेंस है, उसकी सेल्स कैसी रही है, इसका प्रॉफिट कैसा रहा है पिछले कुछ क्वार्टर्स में, कुछ सालों में। तो सबसे पहले हम इसका चेक करते हैं इसका एनुअल ट्रेंड कैसा है। देखिए सेल्स की अगर मैं बात करूँ 2015 में इसकी 599 करोड़ की सेल होती है और उसके बाद 2016 में इसकी सेल थोड़ी बढ़ती है 619 करोड़ की, 2017 में इसकी 952 करोड़ की और 2018 में सेल इसकी पीक पर पहुंच जाती है 2333 करोड़ की और 2019 में सेल थोड़ी सी डाउन जाती है 1500 करोड़ की। और 2020 का डेटा भी अपडेट नहीं हुआ है, जैसे ही अपडेट होता है मैं आपको भी अपडेट कर दूंगा नेक्स्ट वीडियो के द्वारा। तो देखिए कंपनी का सेल्स का ट्रेंड कैसा है, 2015 से 18 तक लगातार कंपनी की जो ग्रोथ है सेल्स की वो बहुत अच्छी देखी गई। हालांकि 2019 में थोड़ा सा डाउनवर्ड ट्रेंड देखा गया। अब 2020 का डेटा आएगा उसके अंदर हमें देखना है कि उसके अंदर डाउनवर्ड ट्रेंड है या अपवर्ड ट्रेंड है, और एक्सपेक्टेशन तो वहाँ पर थोड़ी सी डाउनवर्ड की ही है। उसके बाद देखिए कंपनी का प्रॉफिट कितना है। हालांकि कंपनी को पिछले 5 से 6 साल में प्रॉफिट नहीं हुआ, लॉस में चल रही है, इसीलिए इसको मैंने लॉस की यहाँ पर एक चार्ट बनाया हुआ है। देखिए 2015 में कंपनी का लॉस कितना हुआ है, 2000 में कंपनी का लॉस कितना हुआ है, 514 करोड़ का लॉस उसको 2015 में हुआ है। उसके बाद ये लॉस इसका थोड़ा सा बढ़ता है 2016 में 547 करोड़ का और 2017 में इसका लॉस कम हो जाता है 302 करोड़ का और फिर उसके बाद 2018 में इसका लॉस सबसे ज़्यादा हाई पहुंच जाता है 1892 करोड़ का और उसके बाद 2019 में लॉस थोड़ा सा कम होता है और 1540 करोड़ के आसपास का इसका लॉस रहता है।
आपने इस ट्रेंड के अंदर महसूस किया होगा कि जो मेजर प्रॉब्लम आई है इसकी 2018 में आई है। सबसे बड़ी जो इसकी प्रॉब्लम स्टार्ट हुई है 2018 से ही स्टार्ट हुई है। तो क्या रीज़न थे वो हम इस वीडियो के अंदर भी जानेंगे। तो उससे पहले इसके हम अगला ट्रेंड चेक करते हैं। अगला ट्रेंड है इसका क्वार्टरली ट्रेंड। तो देखिए क्वार्टर इसकी सेल कैसी है। दिसंबर 2018 की अगर बात करूँ तो इसकी सेल 376 करोड़ की थी और मार्च 19 की इसकी जो क्वार्टर की जो सेल थी 350 करोड़ की, जून क्वार्टर की 362 करोड़, सितंबर क्वार्टर की 341 करोड़ और दिसंबर 19 क्वार्टर की 343 करोड़। देखिए इसके ट्रेंड से साफ लगता है कि क्वार्टरली बेसिस पर भी इसकी सेल के अंदर डाउन ट्रेंड देखा गया है। लॉस की अगर बात करें तो इसको जो लॉस हुआ है पिछले कुछ क्वार्टर्स में, दिसंबर 2018 में इसका क्वार्टर का जो लॉस था 186 करोड़ का आया। मार्च 19 के क्वार्टर में इसका लॉस पीक पर पहुंच गया 857 करोड़ का। उसके बाद जून 2019 का इसका 207 करोड़ का, सितंबर 19 का 296 करोड़ और दिसंबर 19 में थोड़ा सा रिकवरी हुई थी है और इसका लॉस होता है 239 करोड़ का। तो लॉस इसका पहले 2018 तक बढ़ा, मार्च 19 तक भी बढ़ा, फिर थोड़ा सा डाउन गया, फिर थोड़ा सा ऊपर गया और दिसंबर 2019 में यानी कि जो लास्ट क्वार्टर का रिजल्ट आया था उसके अंदर इसका लॉस थोड़ा सा रिकवर हुआ था। तो इसको पिछले कुछ सालों कुछ क्वार्टर्स में लॉस ही हुआ है और इसका रीज़न क्या है वो मैं आपको डिटेल में भी बताऊंगा।